अरसे बाद उत्तर बिहार के प्रमुख औद्योगिक क्षेत्रों में शुमार रहे hajipur औद्योगिक क्षेत्र के विकास की दिशा में गंभीर पहल शुरू की गई है। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय की पहल पर औद्योगिक क्षेत्र के विकास की दिशा में कार्रवाई तेज की गई है। प्रथम चरण में आवश्यक सुविधाओं की जल्द से जल्द उपलब्धता पर जोर देते हुए आवश्यक कार्रवाई शुरू कर दी गई है। सबसे पहले उद्यमियों की समस्याओं का निराकरण कर उन्हें यहां काम करने का बेहतर माहौल उपलब्ध कराने का संकल्प है। जी हां, अभी बीते जून माह में ही बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन के निर्देश पर बियाडा ने इस दिशा में कार्रवाई भी तेज कर दी है। उम्मीद जताई जा रही है कि चालू वित्तीय वर्ष के अंत तक hajipur औद्योगिक क्षेत्र को सजाने और संवारने के साथ तरक्की का सपना साकार होने लगेगा। केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय 14 नवंबर को hajipur के औद्योगिक क्षेत्र पहुंच रहे हैं। उनके साथ बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन भी होंगे। hajipur औद्योगिक क्षेत्र के विकास को लेकर गहन मंथन होगा। यहां उद्योगपतियों के साथ व्यापक विचार विमर्श के उपरांत विकास की रणनीति बनेगी। hajipur औद्योगिक क्षेत्र में यह महत्वपूर्ण बैठक सुबह 11 बजे से होगी। इस मौके पर उद्योग विभाग एवं बियाडा के वरिष्ठ अधिकारी भी मौजूद रहेंगे। बताया जा रहा है कि उसी दिन यहां पर उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन कुछ यूनिट का उद्घाटन भी करेंगे। hajipur औद्योगिक क्षेत्र में आयोजित होने वाली इस महत्वपूर्ण बैठक से यहां उद्योगों के विकास की उम्मीद जगी है। इसी वर्ष जून माह में ही केंद्रीय गृह राज्य मंत्री नित्यानंद राय ने उत्तर बिहार के प्रमुख औद्योगिक क्षेत्रों के विकास को लेकर दिल्ली में बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन के साथ गहन विचार विमर्श किया था। खासतौर पर hajipur एवं समस्तीपुर औद्योगिक विकास पर चर्चा के बाद विकास का निर्णय लिया गया था। केंद्रीय मंत्री राय की पहल पर इस दिशा में कार्रवाई तेज की गई है। इसके बाद hajipur के भाजपा विधायक भी पटना पहुंच उद्योग मंत्री शाहनवाज हुसैन से मिले थे। तत्काल कार्रवाई करते हुए प्रथम चरण में उद्यमियों की समस्याओं के निराकरण के साथ आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध कराने को लेकर उद्योग मंत्री ने विकास के लिए राशि की मंजूरी की बात कही थी। तो वहीं प्रथम चरण में आवश्यक सुविधाओं की जल्द से जल्द उपलब्धता पर जोर देते हुए आवश्यक कार्रवाई शुरू कर दी गई है। सबसे पहले उद्यमियों की समस्याओं का निराकरण कर उन्हें यहां का माहौल बेहतर करना है और यही सरकार का संकल्प भी है। इसके लिए डीपीआर भी करीब करीब तैयार किया जा चुका है। करीब 100 करोड़ रुपए खर्च होने की उम्मीद है। बिहार के उद्योग मंत्री सैयद शाहनवाज हुसैन के निर्देश पर बियाडा ने इस दिशा में कार्रवाई तेज की है। विधायक अवधेश सिंह ने बताया है कि इस संबंध में मंत्री शहनवाज ने बियाडा को आवश्यक कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। साथ ही जल जमाव से उद्यमियों को निजात दिलाने के लिए ड्रेनेज सिस्टम को दुरुस्त करने, सड़कों के निर्माण, हाई मास्ट एवं स्ट्रीट लाइट समेत अन्य संरचनाओं का यहां विकास करने के लिए राशि की मंजूरी कर दी गई है।